Hello friends, welcome to my channel gardeningatease. Friends, office से वापस आ रही थी और रास्ते में मन किया कि चलो nursery का विज़िट किया जाए, तो आ गई हूँ nursery की तरफ। रास्ते में जो रास्ता पड़ता है nursery के लिए, उसकी दोनों तरफ बड़ी-बड़ी फैक्ट्रीज़ हैं। ये बहुत बड़ा इंडस्ट्री एरिया है, सारी हमारे यहाँ की दिल्ली की इंडस्ट्रियल फैक्ट्रीज़ हैं यहाँ पर। तो सभी इन फैक्ट्रीज़ को, इस रास्ते को क्रॉस करते हुए हम जाएँगे nursery की तरफ। देखिए हम पहुँच गए हैं अपनी nursery. दोनों तरफ मेरे बहुत सारी नर्सरीज हैं। रास्ते में एक कबाड़ी की दुकान से एक थैला परचेज़ कर लिया है ताकि मैं काउडंग कंपोस्ट ख़रीद कर ला पाऊँ। तो देखिए दोनों तरफ मेरी बहुत सारी नर्सरीज हैं। पहुँच गई हूँ मैं शिवम शिवम सैनी nursery पर। तो इस nursery से प्लांट्स लेती हूँ मैं और बहुत सुंदर सुंदर प्लांट्स हैं इस nursery पर। दूर तक बहुत बड़ी nursery ये फैली हुई है, बहुत कम से कम सौ एकड़ में ये nursery फैली हुई है। तो बहुत सुंदर सुंदर प्लांट्स हैं। सबसे पहले हमें देखने के लिए मिला येलो एलमांडा। देखिए येलो एलमांडा कितना ब्यूटीफुल दिखाई दे रहा है। तो इसका रेट मैंने पूछा तो सौ रुपये का प्लांट यहाँ पे दिया जा रहा था। सौ रुपये का एलमांडा है जो कि ब्यूटीफुल लगा, और लेकिन मैं लेकर नहीं आई क्योंकि मेरे टेरेस पे बहुत ज़्यादा स्पेस नहीं है बेल वाले प्लांट लगाने के लिए, तो इसीलिए मैंने नहीं लिया। लेकिन बहुत सुंदर था, बहुत सुंदर ग्रोथ थी। अब देखिए आगे रखे हैं हबिस्कस, ये हाइब्रिड हबिस्कस है। ये हंड्रेड रुपीज़ का एक प्लांट था छोटे वाले पॉट में, और बड़े वाले पॉट में था वन फिफ्टी का। तो ये हाइब्रिड वाले हबिस्कस हैं, बहुत ब्यूटीफुल प्लांट थे। यह ये भी आप यहाँ से ले सकते हैं। इसके बाद इतने सारे प्लांट्स यहाँ पे रखे हुए थे, एक एक करके मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए ये रखा है इधर कृष्ण कमल, ये आगे हैं हम कृष्ण कमल की तरफ। बहुत सुंदर कृष्ण कमल था, वाइट कलर का कृष्ण कमल का प्लांट था ये। एक कृष्ण कमल इसमें खिला हुआ था, अगर इसमें ब्लू या रेड होता तो मैं ज़रूर लेती। और ये कैलकटा वाली वैरायटी है, कैलकटा से आया हुआ प्लांट है, मिट्टी के पॉट में और ब्लैक सॉइल में लगा हुआ, बहुत प्यारा है। एटी रुपीज़ का प्लांट ये हमें दिया जा रहा था, एटी रुपीज़ का प्लांट था। इधर आ गया है जनायडू। जनायडू बहुत ब्यूटीफुल था, छोटे से ग्रो बैग में लगा हुआ था, एट्टी रुपीज़ का, ये भी एट्टी रुपीज़ का था। और क्रोटन की बहुत सुंदर वैरायटी थी, पूरी nursery में क्रोटन ही क्रोटन भरा हुआ था। हर क्रोटन प्लांट की वैरायटी आपको यहाँ पे मिलेगी। देखिए लिपस्टिक एग्लोनिमा था, ये भी हमारा हंड्रेड रुपीज़ का लिपस्टिक एग्लोनिमा यहाँ पे ग्रो बैग में था, ये आप यहाँ से ले सकते हैं। और पीछे की तरफ बहुत सुंदर और भी प्लांट्स है। देखिए क्रोटन के छोटे ग्रो बैग में लगे हुए, ये एट्टी रुपीज़ का प्लांट था, ये भी आप यहाँ से ले सकते हैं। कुछ रबड़ प्लांट थे साथ में, और पीछे जीजी प्लांट था। जीजी प्लांट जो है वन फिफ्टी रुपीज़ का ग्रो बैग में और छोटे पॉट में लगा हुआ था। तो ये बहुत सुंदर सुंदर प्लांट्स यहाँ पे मिल रहे थे। इसके बाद देखिए रबड़ प्लांट है और एग्लोनिमा है, स्नो वाइट एग्लोनिमा, बहुत सारा स्नो वाइट एग्लोनिमा की वैरायटी इस nursery में मिल रही थी, जो कि देखिए मनी प्लांट है।
सॉन्ग ऑफ़ इंडिया है, ये सभी प्लांट एट्टी रुपीज़ के यहाँ पे मिल रहे थे। तो ग्रो बैग में लगे हुए प्लांट्स थे जो कि ज़्यादा बड़े भी नहीं थे। और ये देखिए ड्रेसिना मार्जिनाटा बहुत ही ब्यूटीफुल प्लांट लगता है मुझे। लास्ट में आते आते ये प्लांट मैं ख़रीदना भूल गई। आ, लेकिन ये देखिए शफलेरा है, शफलेरा हंड्रेड रुपीज़ का यहाँ पे मिल रहा था ग्रो बैग में। बहुत सुंदर प्लांट मिल रहे थे। अरिका पाम की इतनी सुंदर वेराइटी है यहाँ पर, पूरी nursery भरी हुई थी अरिका पाम से। और ये देखिए रबड़ प्लांट है। ये देखिए स्नो वाइट एग्लोनीमा है, बहुत सारे स्नो वाइट एग्लोनीमा थे यहाँ पर। दूर दूर तक जहाँ भी नज़र जा रही थी स्नो वाइट एग्लोनीमा भरा हुआ था। तो ये हंड्रेड रुपीज़ का स्नो वाइट एग्लोनीमा था। ये देखिए वैलेंटाइन एग्लोनीमा है, वैलेंटाइन वन फिफ्टी रुपीज़ का यहाँ पर छोटे पॉट में मिल रहा था। उसके बाद आप ये ले सकते हैं डाइफन बेकिया। देखिए डाइफन बेकिया कितना ब्यूटीफुल प्लांट यहाँ पे दिखाई दे रहा है। बहुत प्यारे प्लांट थे डाइफन बेकिया के। टू हंड्रेड रुपीज़ का बहुत सुंदर वेल ड्रेन प्लांट था, मैच्योर प्लांट था। टू हंड्रेड रुपीज़ का ले सकते हैं। और क्रोटन प्लांट की बहुत सुंदर वैरायटी थी। देखिए डाइफन बेका बेकिया की कितनी सारी वैरायटी यहाँ पे रखी हुई हैं जो कि आपको यहाँ पे टू हंड्रेड रुपीज़ की मिल रही थी। ये टू हंड्रेड रुपीज़ के प्लांट आप शिवम nursery से ले सकते हैं और अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। क्रोटन की देखिए बेंगलोरी क्रोटन है, कितनी सुंदर वैरायटी है। पूरा प्लांट पीछे तक क्रोटन की वैरायटी भरी हुई थी, दूर दूर तक पूरा क्रोटन दिखाई दे रहा था। देखिए कितने सुंदर सुंदर प्लांट्स यहाँ पे मिल रहे हैं। बहुत ही अच्छे प्लांट हैं, बहुत सुंदर प्लांट हैं, बहुत इनकी क्वालिटी बहुत अच्छी थी प्लांट्स की। शिवम nursery में मैं जब भी जाती हूँ इतने ब्यूटीफुल प्लांट्स मुझे देखने के लिए मिलते हैं। देखिए छोटी पत्ती वाला क्रोटन है, जिसको हम जो है येलो धब्बे वाला जो प्लांट होता है वो वाला है। देखिए दूर तक पूरा क्रोटन ही भरा हुआ है हर। देखिए ये करली लीव्स वाला क्रोटन था। और ये आ गया है एग्लोनीमा। एग्लोनीमा भी यहाँ पे आपको टू हंड्रेड रुपीज़ का मिल रहा था, बहुत मैच्योर प्लांट थे। और देखिए ये है एरोकेरिया प्लांट, एरोकेरिया भी बहुत प्यारा प्लांट था। और इसके बाद ये वाले सभी हमारे ड्रेसिना की वैरायटी है। मनी प्लांट है, बिग लीव्स वाला मनी प्लांट है, टू हंड्रेड रुपीज़ का बिग लीव मनी प्लांट आपको मिल जाएगा यहाँ पर। और पीछे की तरफ आते हैं, पीछे की तरफ जा रही थी तो मैं यहाँ पे फ्रूटिंग प्लांट्स थे और गावा का प्लांट था, अनार का प्लांट था, बहुत सुंदर प्लांट्स थे जो कि हंड्रेड हंड्रेड रुपीज़ में आप यहाँ से ले सकते हैं। लेमन प्लांट की बहुत सारी वैरायटी थी, चाइनीज़ लेमन प्लांट था और ये फाइकस की वैरायटी थी यहाँ पर। ये देखिए यहाँ पे लेमन प्लांट है, बहुत सुंदर सुंदर लेमन इसके ऊपर ग्रो कर रहे थे। ये वन फिफ्टी का प्लांट यहाँ पे दिया जा रहा था, वन फिफ्टी का प्लांट आप यहाँ से ले सकते हैं। शिवम nursery में बहुत सुंदर प्लांट्स मिल रहे थे, बहुत सुंदर सुंदर प्लांट्स की वैरायटी थी, क्वालिटी बहुत अच्छी थी प्लांट्स की, बहुत मैच्योर प्लांट थे, ग्रो बहुत अच्छी ग्रोथ थी प्लांट्स की।
कोई भी प्लांट आप लीजिए, बहुत सुंदर वैरायटी थी प्लांट्स में। तो देखिए एरिका पाम की कितनी सुंदर वैरायटी यहाँ पे रखी हुई है। बहुत सारा एरिका पाम था, जो कि टू फिफ्टी रुपीज़ का एक प्लांट था। टू फिफ्टी रुपीज़ की बहुत सुंदर प्लांट था। आप जाइए बस अपने प्लांट, प्लांटर में रिपोर्टिंग कीजिए और अपने गार्डन में इसकी शोभा को बढ़ाइए। बहुत सुंदर प्लांट ये आपको मिल रहा था। हिबिस्कस के प्लांट थे, ग्रो बैग में लगे हुए हिबिस्कस प्लांट थे, जो कि हंड्रेड रुपीज़ का प्लांट था। ये भी बहुत सुंदर प्लांट थे। इसमें कुछ हाइब्रिड थे, कुछ देसी थे। और देखिए रोज़ प्लांट जो है, रोज़ प्लांट की वैरायटी कुछ ज़्यादा सुंदर नहीं थी, जबकि शिवम nursery में आप जब भी जाते हैं अक्टूबर मंथ में, अक्टूबर मंथ में यहाँ रोज़ प्लांट की इतनी सुंदर वैरायटी आपको देखने को मिलेगी। बहुत सुंदर रोज़ प्लांट, सबसे अच्छी nursery है ये, जहाँ पे रोज़ प्लांट आपको देखने के लिए मिलेंगे। अगर आप रोहिणी में रहते हैं, दिल्ली में रहते हैं, रोहिणी में समयपुर बादली में ये nursery है, सिरसपुर रोड पर, जहाँ पर रोज़ प्लांट की वैरायटी आप बहुत अच्छी सी यहाँ से ले सकते हैं। देखिए आगे जाते हैं, यहाँ पे और भी बहुत सुंदर सुंदर प्लांट्स लगे हुए थे। एक एक प्लांट को दिखाना बहुत मुश्किल होता है, तो मैं आगे आपको दिखा रही हूँ। देखिए ये देसी हिबिस्कस है, पिंक कलर का देसी हिबिस्कस है, वाइट हिबिस्कस है। ये पिंक देखिए कितना प्यारा कलर दिखाई दे रहा था, बेबी पिंक कलर में। देखिए मैंने नज़दीक से आपको दिखाया है, बहुत प्यारे फ्लावर्स थे इसके ऊपर। और पीछे की साइड था वाइट हिबिस्कस, देसी वाइट हिबिस्कस जो होता है वो था। बहुत सुंदर सुंदर ग्रोथ प्लांट की बनी हुई थी, जो कि आप यहाँ से ये फिफ्टी रुपीज़ का प्लांट आप यहाँ से ले सकते हैं। देसी हिबिस्कस आपको फिफ्टी रुपीज़ का मिल रहा था। बाकी पीछे और भी बहुत सुंदर सुंदर प्लांट्स थे। ये देखिए शमी प्लांट है, बहुत सुंदर प्लांट ग्रो कर रहा है शमी प्लांट, ये भी आप यहाँ से ले सकते हैं फिफ्टी रुपीज़ का। और बहुत सारे यहाँ पर वोगन बिलिया थे, वोगन बिलिया हर वैरायटी का आपको मिल जाएगा। और भी बहुत सुंदर प्लांट्स है। देखिए दूर तक nursery कितनी बड़ी nursery है, हर वैरायटी का आपको प्लांट यहाँ पे मिलता है। बिल्कुल बैक साइड में मैं आ गई हूँ, देखिए कितनी दूर तक दिखाई दे रही है, बहुत बड़ी nursery है ये। यहाँ पे बहुत सुंदर सुंदर वैरायटी के प्लांट्स मिलते हैं। हिबिस्कस है, बोगनविला है, indoor plants है, एरिका पाम है, सॉन्ग ऑफ इंडिया है। ये देखिए और भी बहुत से सुंदर प्लांट है, अशोका प्लांट थे ये बहुत सुंदर सुंदर। जितने भी आप अपने पार्क में प्लांट्स लगते हैं वो सब प्लांट्स यहाँ पे बड़े बड़े प्लांट्स मिलते हैं। मैंगो प्लांट्स हैं, फ्रूटिंग प्लांट्स हैं, सभी प्लांट्स यहाँ पे बहुत सुंदर वैरायटी के मिलते हैं। तो बहुत सुंदर nursery है, आप आइए विजिट कीजिए, अपने गार्डन में इन प्लांट्स को ले जाकर अपने गार्डन की शोभा बढ़ाइए। मैंने भी बहुत सारे प्लांट्स परचेज़ किए हैं, आने वाली वीडियो में मैं आपके साथ share करूंगी मैंने कौन-कौन से प्लांट्स लिए हैं। तो चलिए प्लांट्स को ले लिया है मैंने, अब चलते हैं घर की तरफ। चलिए जी देखिए काउडंग कंपोस्ट का भी बोरी मैंने भर लिया है और प्लांट्स भी ले लिए हैं। आ गई हूँ मैं अपने गार्डन में इन प्लांट्स को लेकर। देखिए थैले में प्लांट्स लेकर आई हूँ और अपने गार्डन में ला के रख। नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ share करूँगी कौन-कौन से प्लांट लेकर आई हूँ।